इस शिक्षन समय थी बाढ़ में इस शिक्षन कारे कक्षा पर्थमा विशय प्रियावरान अध्यान प्रक्रान अध्याच्याथ जल में रहने वाले अपने साथी भाग दूँग हमने पिछले इस शिक्षन कारे में भाग एक का वर्णन किया गया था आज हम भाग दूँग जल में रहने वाले साथी जल्चर का दिन करेंगे बतक बतक जल और थल्क पर रहती हैं बतक की गरदन लंबी होती हैं बतक के पंजे चोड़े होते हैं बतक मचली खाती है बगूला बगूला सपेद रंग का होता हैं बगूला मचली खाता हैं बगूले की टांगे लंबी होती हैं आकास में उरते समय बगूले पंक्ति बना कर उरते हैं तीस्रा बार मचली मचली को जल की रानी क्याते हैं मचली पानी के विना जीवित नहीं जा सकती है मचली छोटी और बड़ी कई परकार की होती है मचली से हम सवदेश प्रेम सीख सकते हैं आज का अभ्यास परस्णों उतर कक्षा कार्या में बैया बैयें परस्णों उतर करेंगे क्षा कार्या का परस्ण संक्या एक बतक कहां रहती है उतर बतक जल और थल में रहती है परस्ण संक्या दू बतक के पंजे कैसे होते है उतर बतक के पंजे चोड़े होते है पसंग्या तीन बगूले की टांगे कैसी होती है उत्तर बगूले की टांगे लंबी होती है पसंग्या चा बगूले पंक्ति बनाकर कब उड़ते है उत्तर बगूले आकास में उड़ते समय बगूले पंक्ति बनाकर उड़ते है परसंग्या 5, पानी के बिना कोन जीवित नहीं रह सकती है? उत्तर पानी के बिना मचली जीवित नहीं रह सकती है परसंग्या 6, मचलियां कितने परकार की होती है? उत्तर मचलियां छोटी और वड़ी कई परकार की होती है आज का गर्यकारे सभी बैया बैन अपने अभ्यास फुष्टी का में घर से गर्यकारे के प्रस्ण उत्र करेंगे गर्यकारे का प्रस्ण संग्या एक किस पक्षी की गर्दन लंबी होती है गर्यकारे का प्रस्ण नमर दो मचलिया कोण कोण से पक्षी खाते है गर्यकारे का प्रस्ट सेंग्या तीन बगुले का रंग कैसा होता है गर्यकारे का प्रस्ट सेंग्या चार जल की रानी किसे कहते है गर्यकारे का प्रस्ट सेंग्या पांच हम सवदेश प्रेम किसे सीख सकते है सबी बैया बैं इन सबी प्रश्णों की उत्तर गर्से लिखेंगे दन्यवाद